देश में कोरोना संक्रमण की नई लहर की आशंका के बीच एक राहत की खबर है। राजस्थान में Covishield Vaccine का इंतजार अब खत्म होगा। मंगलवार को जयपुर में Covishield Vaccine की 15,000 वायल पहुंचेगी। इससे करीब एक लाख पचास हजार लोगों को वैक्सीन लगाई जा सकेगी। मंगलवार को Covishield Vaccine की 15,000 वायल जयपुर पहुंचने के बाद सभी जिलों को वितरित की जाएगी। बुधवार को सभी जिलों को Covishield Vaccine उपलब्ध होने के बाद लोगों को लगाई जा सकेगी। चीन में कोरोना के मामले बढ़ने के साथ ही भारत, जापान और अमेरिका जैसे देशों में भी नई लहर का खतरा मंडराने लगा है। इसके बीच केरल सरकार ने सार्वजनिक जगह पर मास्क पहनना मैंडेटरी कर दिया है। सरकार की नई गाइडलाइन के मुताबिक ऑफिस, सोशल गैदरिंग और भीड़भाड़ वाले इलाकों में लोगों को मास्क पहनना होगा। साथ ही संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। भारत में शुक्रवार को 114 नए मामले सामने आए। हेल्थ मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक देश में अभी एक हजार एक सौ छियालीस एक्टिव केस पाए गए हैं। कोरोना के शुरुआती दौर से अब तक देश में 5 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है।